बच्चों, आज मैं आपसे बात करूंगा कक्षा 11 व्यवसाय अध्ययन के पाठ 7 कंपनी निर्माण पर। आज हम कंपनी निर्माण की संरचना, प्रवर्तन और प्रवर्तकों के कार्य पर चर्चा करेंगे। आइए प्रारंभ करते हैं कंपनी निर्माण। बच्चों, सबसे पहले तो मैं बात करूंगा कंपनी के बारे में। कंपनी क्या है? कंपनी भारतीय कंपनी अधिनियम, भारतीय कंपनी अधिनियम 2013 के अंतर्गत धारा या कह लें अनुच्छेद 220 के अंदर इसकी परिभाषा दी गई है। उसके अंतर्गत कंपनी वह है जो कंपनी अधिनियम 2013 या उससे पूर्व के अधिनियमों के अंतर्गत पंजीकृत या स्थापित की गई हो। ये थी कंपनी के बारे में परिभाषा। अब देखते हैं कंपनी क्यों स्थापित की जाती है, कंपनी बनाने का क्या कारण है। देखिए, व्यवसाय को बड़ा रूप देने के लिए व्यवसायी को धन की आवश्यकता होती है और अधिक धन के लिए वह व्यापार को बढ़ाने के लिए कंपनी निर्माण को प्राथमिकता देता है। व्यवसाय के लिए बड़ी मात्रा में धन की आवश्यकता होती है। परिणाम स्वरूप ज्यादातर व्यावसायिक इकाइयां, ज्यादातर व्यवसायी और व्यावसायिक इकाइयां मध्य एवं बड़े संगठनों की स्थापना हेतु कंपनी संगठन को प्राथमिकता दे रही हैं, कंपनियों को प्राथमिकता देते हैं। व्यवसाय के एक विचार के जन्म से कंपनी के वैधानिक रूप से व्यवसाय प्रारंभ होने तक के विभिन्न चरण कंपनी निर्माण की विभिन्न स्थितियां कहलाती है। देखिए, व्यवसाय का विचार पैदा होना, जब किसी व्यक्ति के दिमाग में व्यवसाय खोलने के बारे में विचार जन्म लेता है और वहां से लेकर व्यवसाय प्रारंभ होने तक उसको कई वैधानिक प्रक्रियाओं से गुजरना होता है। यह सारी वैधानिक प्रक्रियाएं कंपनी निर्माण के विभिन्न स्थितियों के नाम से जानी जाती है। आइए आगे देखते हैं कंपनी निर्माण के बारे में। जो लोग यह कदम उठाते हैं एवं इनसे जुड़े जोखिम उठाते हैं, कंपनी का प्रवर्तन करते हैं, वे इसके प्रवर्तक कहलाते हैं। और जो लोग ये सारी क्रियाएं करते हैं, जो ये सारे कदम उठाते हैं तथा व्यवसाय प्रारंभ करने का जोखिम उठाते हैं, वे उस कंपनी का प्रवर्तन करते हैं, जिन्हें प्रवर्तक कहा जाता है। कंपनी निर्माण की संरचना देखते हैं। कंपनी की संरचना एक जटिल प्रक्रिया है जिसमें काफी वैधानिक औपचारिकताएं एवं प्रक्रियाएं सम्मिलित है। देखिए, कंपनी का निर्माण करना बहुत ही कठिन कार्य है। इसके लिए काफी कानूनी वैधानिक प्रक्रियाएं व औपचारिकताएं हमें पूरी करनी पड़ती है। देखिए, एक कंपनी निर्माण के लिए प्रवर्तन, समामेलन, समामेलन और पूंजी का अभिदान, इन तीन प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है। 2015 से पूर्व समामेलन के पश्चात व्यापार प्रारंभ करने का प्रमाण पत्र भी लेना होता था। 2015 के बाद से उसे हटा दिया गया है। देखिए, प्रवर्तन का कार्य किया जाता है, व्यवसाय के बारे में आप विचार करेंगे, व्यवसाय की संभाव्यता को देखेंगे, ये सारा इसके अंतर्गत आता है। समामेलन प्रमाण पत्र के लिए कुछ आवश्यक दस्तावेज जमा कराने पड़ते हैं रजिस्ट्रार के पास और वहां से समामेलन निगमन का प्रमाण पत्र प्राप्त किया जाता है। इस प्रमाण पत्र के मिलने पर निजी कंपनियां अपना व्यवसाय, अपना व्यापार प्रारंभ कर सकती है, लेकिन सार्वजनिक कंपनियों को, सार्वजनिक कंपनी को पूंजी का अभिदान की प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। आइए देखते हैं, ये स्थितियां एक कंपनी के निर्माण की दृष्टि से उचित हैं। एक निजी कंपनी समामेलन प्रमाण पत्र की प्राप्ति के तुरंत पश्चात अपना व्यापार प्रारंभ कर सकती है, क्योंकि इस पर जनसाधारण से धन जुटाने पर प्रतिबंध है। निजी कंपनी जनसाधारण से धन नहीं जुटा सकती, इसलिए वो समामेलन प्रमाण पत्र के बाद अपना व्यापार प्रारंभ कर देती है। दूसरी ओर एक सार्वजनिक कंपनी को पूंजी के अभिदान की स्थिति से गुजरना होगा और दूसरी तरफ सार्वजनिक कंपनी पूंजी का अभिदान स्थिति से भी गुजरेगी। अब बात करते हैं हम पहली स्टेज, कंपनी प्रवर्तन। कंपनी निर्माण में प्रवर्तन प्रथम स्थिति है। इसमें व्यवसाय के अवसरों की खोज एवं कंपनी स्थापना के लिए पहल करना सम्मिलित है। देखिए, व्यवसाय के अवसरों की खोज करना और कंपनी स्थापना की पहल करना, ये इसके अंतर्गत, प्रवर्तन के अंतर्गत आता है, जो कार्य प्रवर्तक द्वारा किया जाता है। किसी के द्वारा सशक्त व्यवसाय के अवसर की खोज से इसका प्रारंभ होता है। यदि ऐसा कोई व्यक्ति, व्यक्तियों का समूह है अथवा एक कंपनी कंपनी स्थापना की दिशा में कदम बढ़ाती है तो उन्हें कंपनी का प्रवर्तक कहा जाता है। कोई व्यक्ति हो सकता है, व्यक्तियों का समूह हो सकता है या फिर कोई कंपनी हो सकती है जो कि व्यवसाय प्रारंभ करने की ओर कदम बढ़ाए, वह इसके क्या कहलाते हैं? प्रवर्तक कहलाते हैं। आओ बच्चों आगे देखते हैं। कंपनी अधिनियम 2013 के अनुसार एक प्रवर्तक कौन कौन हो सकते हैं प्रवर्तक? जिसका नाम प्रविवरण में लिखा रहता है अथवा धारा बानवे के संदर्भ में वार्षिक रिटर्न में कंपनी द्वारा निर्धारित किया जाता है, वो व्यक्ति प्रवर्तक होता है। जो एक अंशधारक, निदेशक अथवा किसी अन्य रूप में प्रत्यक्षतः अथवा प्रत्यक्षतः कंपनी के मामलों पर नियंत्रण रखते हैं। जो कंपनी के मामलों पर नियंत्रण रखता हो वो प्रवर्तक हो सकता है। तीसरा बिंदु देखते हैं, जिसकी सलाह निर्देशों अथवा अनुदेशों के अनुरूप कंपनी का संचालक मंडल कार्य करने का अभ्यस्त हो जाता है। जिसकी सलाह और निर्देश मानते हुए संचालक मंडल कार्य करता है। किसी पेशेवर व्यक्ति पर लागू नहीं होता, लेकिन जब कंपनी कोई पेशेवर व्यक्ति की नियुक्ति करती है तो वह प्रवर्तक नहीं बन जाता। प्रवर्तक वह है जो प्रयोजन के संदर्भ में एक कंपनी के निर्माण का कार्य करता है एवं इसे चालू करता है तथा उस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए आवश्यक कदम उठाता है। जो कंपनी के निर्माण का कार्य करता है, कंपनी को चालू करता है और कंपनी के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु कदम आगे बढ़ाता है, उसे हम क्या कहते हैं? प्रवर्तक कहते हैं। अब आगे देखते हैं बच्चों, एक प्रवर्तक के कार्य। ये जो प्रवर्तक होते हैं ये क्या-क्या कार्य करते हैं उन्हें देखते हैं। पहला कार्य है व्यवसाय के अवसर की पहचान करना। व्यवसाय किस वस्तु और सेवाओं को प्रदान करने के लिए किया जाएगा, क्या व्यवसाय किया जा सकता है, इसके बारे में खोजबीन करना, ये इसके अंतर्गत आएगा। बच्चों देखिए, यह अवसर एक नई वस्तु अथवा सेवा के उत्पादन की हो सकती है, नई वस्तु के और सेवा के उत्पादन की, या फिर किसी उत्पाद की किसी अन्य माध्यम के द्वारा उपलब्ध कराने को, अथवा अन्य कोई अवसर जिसमें निवेश की संभावना हो, जिस कार्य में निवेश की संभावना हो ऐसा कार्य भी इसके अंतर्गत आता है। ऐसे अवसर की तकनीकी एवं प्राथमिक संभावना को देखकर फिर इसका विश्लेषण किया जाता है। तकनीकी रूप से और प्राथमिक संभावना को देखकर कि अवसर सफल होने लायक है या नहीं है, तकनीकी रूप से सही है गलत है, इस संभावना को देखकर और उसका विश्लेषण किया जाता है। ऐसे अवसरों की पहचान करने का कार्य प्रवर्तक करता है। दूसरा बिंदु है संभाव्यता का अध्ययन। पहचान कर लिए गए सभी अवसरों में से संभव अवसरों को वास्तविक परियोजनाओं में परिवर्तित करना सदा संभव अथवा लाभप्रद न हो। प्रवर्तक इसीलिए जिन व्यवसायों को प्रारंभ करना चाहते हैं उनके सभी पहलुओं की जांच पड़ताल के लिए संभाव्यता का विस्तृत अध्ययन करते हैं। देखिए, जरूरी नहीं कि जो अवसर हमने पहचाने हैं वो सही हो या गलत हो, उनकी संभाव्यता की पहचान की जाती है कि वो उनसे कितनी संभावना है, वो सफल होंगे या नहीं होंगे, इसकी जांच पड़ताल की जाती है और यह कार्य भी प्रवर्तकों द्वारा किया जाता है।
संभाव्यता अध्ययन परियोजना की प्रकृति पर निर्भर करते हैं और संभाव्य अध्ययन जो किया जाता है वो परियोजना के आधार पर किया जाता है। यह आप इंजीनियर से भी करवा सकते हैं, यह किसी विशेषज्ञ, अन्य विशेषज्ञ की नियुक्ति करके भी यह अध्ययन करवाए जा सकते हैं। बच्चों देखते हैं संभाव्यता का अध्ययन किन किन प्रकार से होता है। पहला है तकनीकी संभाव्यता। कभी-कभी कोई विचार अच्छा होता है लेकिन उसका क्रियान्वयन तकनीकी रूप से संभव नहीं होता है, हम तकनीकी रूप से उसे काम में नहीं ले सकते। विचार अच्छा है लेकिन फिर भी कोई ना कोई उसमें कमी है। ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि आवश्यक कच्चा माल अथवा तकनीक सरलता से उपलब्ध नहीं होती। हमारे व्यवसाय प्रारंभ करने के लिए जरूरी कच्चा माल और तकनीक हमें आसानी से उपलब्ध नहीं हो रही है। ऐसी स्थिति में जब तक कच्चे माल, तकनीक उपलब्ध कराने के लिए वैकल्पिक व्यवस्था नहीं हो जाती, परियोजना तकनीकी रूप से अव्यवहारिक होगी। जब तक हम कच्चे माल और तकनीक की उपलब्धता को सुनिश्चित नहीं कर लेंगे तब तक वह परियोजना अव्यवहारिक मानी जाएगी, क्योंकि उस अवसर को हम भुना नहीं सकते, उस कार्य को हम तकनीकी रूप से नहीं कर पाएंगे। अगला है बच्चों वित्तीय संभाव्यता। देखिए, सभी व्यावसायिक कार्यों के लिए धन की आवश्यकता का अनुमान लगाना होता है कि कितना धन उस परियोजना पर खर्च होगा। यदि परियोजना पर होने वाला व्यय इतना अधिक है कि इसे उपलब्ध साधनों से सरलता से नहीं जुटाया जा सकता, तो परियोजना की वित्तीय असंभाव्यता के कारण इस विचार को त्यागना पड़ सकता है। यदि उस परियोजना में खर्च होने वाला व्यय बहुत ज्यादा है और हमारे पास पूंजी सीमित मात्रा में है, उस पूंजी या हमारे जो साधन हैं उनसे अगर उसे नहीं जुटाया जा सकता तो हमें ऐसा विचार क्या करना पड़ेगा, त्यागना पड़ेगा, और यह कहलाती है वित्तीय असंभाव्यता। अगला देखते हैं आर्थिक संभाव्यता। परियोजना तकनीकी एवं वित्तीय रूप से व्यवहारिक है, लेकिन इसकी लाभप्रदता की संभावना बहुत कम है। मतलब उस परियोजना को काम में लेने पर लाभ प्राप्त होने की संभावना बहुत कम है। ऐसी परिस्थिति में भी यह विचार त्यागना होगा। ऐसी स्थिति में भी हम वह विचार त्याग देते हैं। इन विषयों के अध्ययन के लिए प्रवर्तक साधारणतया विशेषज्ञों की सहायता लेते हैं। मात्र अध्ययन करने से विशेषज्ञ प्रवर्तक नहीं बन जाते। देखिए, विशेषज्ञों की हम सहायता लेंगे लेकिन वो विशेषज्ञ प्रवर्तक नहीं बन जाएंगे। वो हमें सलाह देंगे, निर्देश देंगे, लेकिन फिर भी हम उन्हें प्रवर्तक नहीं बना सकते। वो सिर्फ विशेषज्ञ की भूमिका में ही रहते हैं।
जांच पड़तालों के सकारात्मक परिणाम निकलने पर ही प्रवर्तक कंपनी बनाने का निर्णय ले सकते हैं। जो अवसर ढूंढे गए थे उनकी जांच पड़ताल करने पर यदि उसके सकारात्मक परिणाम निकलेंगे तो ही प्रवर्तक कंपनी बनाने का कार्य आगे प्रारंभ रखेगा। नाम का अनुमोदन, प्रवर्तक का तीसरा कार्य है नाम का अनुमोदन करना। कंपनी की स्थापना का निर्णय लेने के पश्चात प्रवर्तकों को इसके लिए एक नाम का चुनाव करना होगा, एक नाम उसके लिए निश्चित करना होगा एवं इसके अनुमोदन के लिए जिस राज्य में कंपनी का पंजीकृत कार्यालय होगा उस राज्य के कंपनी रजिस्ट्रार के पास एक आवेदन पत्र जमा कराना होगा। इस कार्य के लिए कंपनी के प्रवर्तकों को पंजीकृत कार्यालय जहां वो खोलेंगे, जहां पंजीकृत कार्यालय जिस राज्य में खोला जाना है उस राज्य के कंपनी रजिस्ट्रार के पास एक आवेदन पत्र जमा कराएंगे जिसमें कंपनी का नाम उन्हें देना होगा। तीन नाम उन्हें देने होते हैं, जिनमें से जो भी नाम कंपनी रजिस्ट्रार द्वारा सुनिश्चित किया जाएगा वह कंपनी का नाम बन जाएगा। इनमें से उचित प्रस्तावित नाम का अनुमोदन कर दिया जाएगा। कंपनी रजिस्ट्रार को दिए गए प्रार्थना पत्र में तीन नाम प्राथमिकता दर्शाते हुए दिए जाते हैं। कंपनी रजिस्ट्रार को हम कितने नाम देंगे उस आवेदन पत्र में? तीन नाम प्राथमिकता के साथ, और इन नामों में से उचित प्रस्तावित नाम का वह क्या कर देता है, अनुमोदन कर देता है और वह कंपनी का नाम होगा। अगला कार्य देखते हैं बच्चों, संस्थापन प्रलेख के हस्ताक्षरकर्ताओं को निश्चित करना। प्रवर्तक को उन सदस्यों के संबंध में निर्णय लेना होगा जो प्रस्तावित कंपनी के उद्देश्य पत्र पर हस्ताक्षर करेंगे, जो अपने इनिशियल उस कंपनी के उद्देश्य पत्र पर करेंगे जो कंपनी गठित की जानी है, और उन लोगों का चयन भी प्रवर्तक को करना होगा। सामान्यतया जो लोग उद्देश्य पत्र पर हस्ताक्षर करते हैं उनकी कंपनी के प्रथम निर्देशक बनने एवं कंपनी के योग्यता अंश खरीदने के संबंध में लिखित स्वीकृति लेनी आवश्यक है। जो लोग भी उद्देश्य खंड पर, उद्देश्य पत्र पर साइन करेंगे, हस्ताक्षर करेंगे, उन लोगों को कंपनी के प्रथम निदेशक बनने और कंपनी के निर्धारित योग्यता अंश खरीदने के संबंध में लिखित में स्वीकृति देनी होगी। यह प्रवर्तक को उनसे लेनी चाहिए। आगे देखते हैं बच्चों, कुछ पेशेवर लोगों की नियुक्ति करना। देखिए, प्रवर्तक कुछ पेशेवर लोगों की नियुक्ति भी करता है जो कि आवश्यक प्रलेखों के निर्माण में सहयोग प्रदान करते हैं। प्रवर्तक आवश्यक प्रलेखों के बनाने के लिए मर्केंटाइल बैंकर्स, ऑडिटर्स आदि पेशेवर लोगों की नियुक्ति करते हैं। इन लोगों की नियुक्ति का कार्य भी प्रवर्तकों द्वारा किया जाता है।
एक कंपनी रजिस्ट्रार के पास एक आवंटन विवरणी जमा करानी होगी, जिसमें अंशधारियों के नाम और उनके पते तथा आवंटित अंशों की संख्या लिखी होगी। इसे आवंटन विवरणी कहते हैं। देखिए, ये बिंदु महत्वपूर्ण है आवंटन विवरणी वाला। कंपनी रजिस्ट्रार के पास एक आवंटन विवरणी जमा करानी होती है, जिसमें अंशधारियों के नाम होंगे, उनके पते और आवंटित अंशों की संख्या लिखी जाती है। यह भी रजिस्ट्रार को दिया जाने वाला एक आवश्यक प्रलेख है। आवश्यक प्रलेखों को तैयार करना। प्रवर्तक अब कुछ वैधानिक प्रलेखों को तैयार करने के लिए कदम उठाएगा, जिन्हें कंपनी के पंजीयन के लिए कानूनन कंपनी रजिस्ट्रार के पास जमा कराना आवश्यक है। ऐसे दस्तावेज वह तैयार करेगा जो कि कंपनी रजिस्ट्रार के पास जमा कराने जरूरी होंगे। ये प्रलेख हैं संस्थापन प्रलेख, जिसे हम सीमा नियम भी कहते हैं, जिसे कंपनी का सीमा नियम भी कहा जाता है। दूसरा प्रलेख है कंपनी के अंतर नियम। तीसरा है प्रस्तावित निदेशकों की सहमति, जो कि लिखित रूप में उसे प्राप्त करनी होगी। समझौता, जो कि कंपनी का एक आवश्यक प्रलेख है। वैधानिक घोषणा और फीस भुगतान की रसीद, पंजीयन राशि के भुगतान की रसीद, ये सभी आवश्यक प्रलेख भी प्रवर्तक को जमा कराने होंगे। बच्चों, आज हमने इस पाठ में पढ़ा है कंपनी निर्माण की संरचना, प्रवर्तन और प्रवर्तकों के कार्य। अगले वीडियो में हम इन आवश्यक प्रलेखों के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। धन्यवाद।